नमस्कार प्यारे छात्रों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं बहुत बढ़िया हैं, स्वस्थ हैं, सुरक्षित हैं, आपका परिवार भी स्वस्थ सुरक्षित है। तो आज हम आ गए हैं हमारे सेवेंथ सेशन पर। कितने स्टूडेंट्स ने अभी तक के पूरे छः और ये सातवां देख लिया है, कंफर्म कीजिए। सबसे पहले ये बात हमें बताइए। आते ही सेशन को लाइक और शेयर कर लीजिए। ये एक सीरियस नॉलेज लेक्चर सीरीज है यूपीएससी आईएएस की तैयारी के लिए। सभी सीरियस स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़े हैं और इसका पूरा पूरा फायदा ले रहे हैं, हमें बहुत खुशी है। So I welcome you to the seventh session, जो हमारा Indian Economy का तीसरा सेशन होगा। और आज हम हमारे GDP के अध्ययन को विराम देंगे इस थर्ड सेशन के साथ। हालांकि ये टॉपिक वैसे बहुत बड़ा है और हमारे रेगुलर COURSES में तो हम काफ़ी इनडेप्थ जाके पढ़ाते हैं, यहाँ आपको हम उसके मूल तत्व इस फ्री सीरीज में अच्छे से बता रहे हैं। तो आज का हमारा थर्ड सेशन हो जाएगा 10 जून का Understanding GDP 3। ठीक है जी प्यारे दोस्तों, इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, मेरा 6 जुलाई से बहुत ही शानदार course Science and Technology cracker चालू हो रहा है। CRACKER COMBO में आपको 4 COURSES बहुत ही रीजनेबल प्राइस पर मिलते हैं। एस एन टी CRACKER 25 सेशंस का, Power of 10 जिसके ऑलरेडी 50 सेशन रेडी हैं, आप ज्वाइन करेंगे तो पहले दिन से उतने तो हैं ही, और हर संडे को आपको एक और मिलेगा, ये 6 महीने का एक्सेस है। CA Booster Premium में ऑलरेडी 240 से ज़्यादा सेशन रेडी हैं, आप ज्वाइन करेंगे हर हफ्ते 5 सेशन और मिलेंगे, 6 महीने का एक्सेस है। और ENGLISH CRACKER के 100 सेशन का 1 साल का access. This is a wonderful value for money combo. आज के आज बिना सोचे इसको ज्वाइन करें और इसका पूरा पूरा लाभ 6 जुलाई से उठाना शुरू करें। Same thing for ECONOMY CRACKER, तो जो लोग ECONOMY पढ़ना चाहते हैं हमारे साथ, आपके लिए ये course है, ये 8 जुलाई से आ रहा है। तो उम्मीद करूंगा कि आपका पूरा समर्थन इन COURSES को मिलेगा। आपके साथियों तक भी ये खबर जरूर पहुंचा देना ठाकुर। दोस्तों ये रहा सिलेबस ECONOMY का यूपीएससी का, हम इसी को कवर कर रहे हैं। और जो कुछ मैं आपको पढ़ा रहा हूं 100% सिविल सर्विसेज यूपीएससी फोकस पढ़ा रहा हूं। और पिछले कई सालों का जो पूरा हमने question by question analysis PT की साइट पर दिया हुआ, उसको आप देखेंगे तो आपको ये सारी बातें बहुत क्लियरली समझ में आएंगी। आइए दोस्तों आज का काम शुरू किया जाए। आज का हमारा एजेंडा आपके सामने है। तो हमने अभी तक जो 3 मेथड पढ़े थे GDP के, उसमें क्या-क्या प्रिकॉशंस हो सकते हैं वो देखेंगे। उसके बाद world GDP, Indian GDP per capita calculations को एक बार देखेंगे। उसके बाद भारत सरकार ने एक 5 ट्रिलियन डॉलर का एस्पिरेशनल गोल्स, अ, स्थापित किया है। उस गोल में हम आज कहाँ हैं और उस गोल को हम कब तक अचीव करेंगे और उसके मायने क्या है ये देखेंगे। उसके बाद a primer on the job scene in India. Bharat का हर युवा ये जानना चाहेगा कि भारत में आखिर नौकरियों के सृजन की क्या स्थिति है, what's happening with the situation of job generation in India. उसके ऊपर मैंने एक पूरा सेक्शन तैयार किया लेटेस्ट डेटा का, आपकी आंखें खुल जाएंगी, बहुत ध्यान से पढ़िएगा, आपको बहुत कुछ जानने का मिलेगा कि भारत के GDP का जॉब्स के साथ, एम्प्लॉयमेंट के साथ क्या रिलेशन है, वो हम बहुत अच्छे से देखेंगे। और फाइनली एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन शुरू करें। तो दोस्तों हमने ये तीनों पद्धतियां अच्छे से देख ली, हमने इन तीनों को समझ लिया कि भैया एक्सपेंडिचर मेथड हो सकता है, प्रोडक्शन मेथड हो सकता है, इनकम मेथड हो सकता है, और अल्टीमेटली प्रोडक्शन प्रोसेस का जो आउटपुट है उसका फाइनल वैल्यू जो है वही हमारा GDP होता है। तो ये तो अब सबको बहुत अच्छे से समझ में आ चुका है। दो लेक्चर्स में हमने इस पर अच्छी खासी बात कर ली थी। तो आज हमारा जो लक्ष्य है वो लक्ष्य ये है कि ये अगर भारत की इकोनॉमी और वन टू थ्री तीन तरीकों से GDP मेजर होता है तो ये हो गया आपका नेट आउटपुट वाला एरिया, ये हो गया इनकम फ्लोज का, और ये हो गया एक्सपेंडिचर का। मैं GDP को किसी भी तरह से मेजर करूं, तीनों सेम ही आने चाहिए। यही बात हमारा ये तीनों पिलर्स भी बता रहे हैं, तीनों बराबर GDP मार्केट प्राइस ही होते हैं, ठीक है ना, क्लियर है। तो अब हम क्या करने जा रहे हैं, हमारा काम है कि ये जो तीन पद्धतियां हैं, जैसे यहां हमने बोला कि भैया नेट आउटपुट मेथड ये प्रोडक्शन मेथड है, तो इसमें कौन-कौन सी सावधानियां रखनी पड़ती हैं कैलकुलेशन में, ये एग्जाम के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है भैया। उसके बाद हम बात करेंगे इनकम मेथड में, तो जो मेथड नंबर थ्री है उसमें क्या-क्या प्रिकॉशंस हैं, और तीसरा होगा एक्सपेंडिचर मेथड। समझ में आ गया आपको? तो इस प्रकार से अब हम इन तीनों को पढ़ने जा रहे हैं, लेकिन उसके पहले वापस एक मिनट लगाकर जरा इसको देख लिया जाए। तो जो दोस्तों आपने हमारे साथ पढ़ा अभी तक कि जो उत्पादन के कारक होते हैं लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योरशिप, उसको प्रोडक्शन स्टेज में लगाया जाता है जिससे गुड्स एंड सर्विसेज पैदा होते हैं। या तो उनकी पूरी वैल्यू निकाल लो, या इस फर्म्स के पूरे सेट ने प्रोडक्शन स्टेज पे जो कंपनियां कार्यरत हैं उन्होंने फैक्टर पेमेंट्स को जो कुछ पेमेंट किया, वेजेस, प्रॉफिट्स, इंटरेस्ट, रेंट, जो हमारे ये यहाँ पर इनकम मेथड में आ रहा है ना, compensation of employees, operating surplus, mixed income of self employed, depreciation which is cost of fix, which is consumption of fix capital, और नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस, या तो उसको मेजर कर लो, और या फिर फाइनली इन्होंने जो खर्चा किया उसी से उन्होंने वस्तुओं और सेवाओं को खरीदा, तो वो एक्सपेंडिचर मेथड है। तीनों ही मेथड बहुत पॉपुलर हैं, हालांकि अपना अपना तीनों का यूज है। तो ये आउटपुट मेथड हो या इनकम मेथड हो या एक्सपेंडिचर हो, इनके अब कुछ प्रिकॉशंस होते हैं, वही हम देखने जा रहे हैं। शुरू करूं तो यह है caution in value added method यानी प्रोडक्शन मेथड। तो जब हमारा ministry of statistics and programme implementation और सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस और नेशनल सर्वे स्टैटिस्टिक्स ऑफिस जब काम करता है तो वो किन प्रिकॉशंस को ध्यान में काम करता है, ये अब हम देखने जा रहे हैं। प्रोडक्शन मेथड में क्या-क्या सावधानियां आपको बरतनी है, कुछ भी पूछा जा सकता है परीक्षा में, ध्यान रखना भैया, सिलेबस का हिस्सा है। Value of the sale and purchase of second hand goods is not to be taken. तो जो सेकेंड हैंड गुड्स आपने खरीदे बेचे इस साल, वो GDP में काउंट नहीं होंगे। क्यों नहीं होंगे? क्योंकि पहले साल जब वो बने थे तब वो ऑलरेडी काउंट हो चुके हैं। तो ऐसे second hand, third hand, fourth hand को अगर करेंगे तो GDP तो ओवर स्टेट हो जाएगा, तो वो तो गलत होगा ना, तो ये नहीं कर सकते। Commission earned on sale and purchase of second hand goods is taken, क्योंकि वो तो वैल्यू एडेड हुआ है। अब जो सेकेंड हैंड वस्तु बिकी और उसका जो कंसिडरेशन आया वो तो मैं GDP में नहीं ले सकता, लेकिन जिस ब्रोकर ने उसको बेचा, जिस मध्यस्थ ने दलाल ने उसको बेचा और उसने जो ब्रोकरी ली, दलाली ली, कमीशन खाया, अर्न किया वो हम इसमें लेंगे, क्योंकि वो तो फ्रेश इनकम जनरेशन है ना, that is a fresh value addition, वो ऐड होता है। समझ में आ गया? Own account production of goods of producing units is added. अब अगर मारुति कंपनी अपनी ही कंपनी की गाड़ियों का इस्तेमाल अपने हजारों एम्प्लॉयज को घर से लाने ले जाने के लिए करेगी तो वो गाड़ियाँ हम इसमें ऐड करेंगे। समझ में आया? उसको हटाएँगे नहीं। Imputed value of production for self consumption is taken up. जैसे भारत के करोड़ों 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 किसान, भाई 14 करोड़ किसान है भारत में, उन्हीं के लिए पीएम किसान योजना लाई गई है। पीएम किसान का फुल फॉर्म क्या है प्यारे दोस्तों? किसान सम्मान निधि। तो प्रधानमंत्री इसको 2019 में लेकर आए, 75,000 करोड़ का इसका साल का बजट है और ये किसानों को दिया जाता है। तो भारत के 14 करोड़ किसानों में से 85% जो स्मॉल एंड मार्जिनल थे, और बाद में तो सभी के लिए ओपन कर दिया गया। 75,000 करोड़ उनको देते हैं, 6,000 रुपए हर व्यक्ति को मिलते हैं, 4 इंस्टॉलमेंट्स में दिया जाता है। Beneficiary identification local state level पर होता है, इसको कहते हैं पीएम किसान स्कीम। इसका लक्ष्य है कि भाई एक, एक तरह से ये आप डायरेक्ट इनकम सपोर्ट ही मान लीजिए, लेकिन ये केवल लैंड होल्डिंग फार्मर्स को मिलता है, लैंडलेस लेबरर्स को ये नहीं मिलता है। समझ में आ गया? ये टेनेंट फार्मर्स को नहीं मिलता है। ये उस स्कीम की एक कमी भी है, ध्यान रखिएगा। खैर, यहाँ हम बात कर रहे हैं सेल्फ कंजम्पशन का इंप्यूटेड वैल्यू लिया जाएगा। तो भारत के ऐसे करोड़ों किसान हैं जो उगाते हैं, उसका एक बड़ा हिस्सा खुद के कंजम्पशन के लिए रख लेते हैं, क्योंकि वो इतने छोटे हैं कि वो बाजार से क्या खरीदने जाएँगे। तो अगर गेहूँ उगाया, चावल उगाया, गन्ना उगाया, कुछ भी आपने दालें उगाई, कुछ भी किया, उसका एक हिस्सा वो खुद के लिए रख लेता है, उसकी वैल्यू को GDP में लिया जाता है। समझ में आया आपको? So that imputed value of production for self consumption is taken, उसको हटाया नहीं जाता है। Intermediate goods are not taken, क्योंकि वो तो फाइनल गुड का हिस्सा बन जाते हैं ना। ये हमने प्रोडक्शन प्रोसेस में देखा था, कहाँ देखा था? ये हमने यहाँ पे देखा था, ये याद आ रहा है आपको? तो जब हम बोलते हैं कि भैया ये सेकेंडरी इनपुट्स हैं और वो उसके अंदर मर्ज हो गए, तो ये है वो, ठीक है ना। बारीकी से सारे पीडीएफ्स कितने लोग पढ़ रहे हैं अच्छे से। Owner occupied houses imputed rent is taken. तो जितने भी भारत में लाखों लोग अपने बनाए घरों में रह रहे हैं, अपने बनाए फ्लैट्स में रह रहे हैं, उनका इंप्यूटेड रेंट माना जाता है कि भैया यहाँ रह रहा है तो ये अगर नहीं इसका होता तो ये कितना रेंट देता, तो दैट इज एक्चुअली टेकन, ये बड़ा अमाउंट आता है। And services for self consumption are not added, क्योंकि उनके वैल्यूएशन में बहुत दिक्कत होती है। फॉर एग्जाम्पल, भारत में जितनी भी महिलाएँ घरेलू गृहिणियाँ हैं, हाउसवाइफ्स हैं, होम मेकर्स हैं, करोड़ों करोड़ों हैं, उनकी सर्विसेज की वैल्यू जीरो है और ये हमारा बहुत बड़ा अन्याय हम कर रहे हैं। देखिए, अभी सजेशन भी आए थे कि भैया होम मेकर्स हैं, हाउस वाइफ्स हैं, उनको मंथली सैलरी मिलनी चाहिए। मैं 100% उसके सपोर्ट में हूँ, क्योंकि अल्टीमेटली जो भी घर में मिनिमम 14, 15, 16, 17 घंटे घर की औरतें काम करती हैं हफ्ते में सातों दिन, उनको तो कोई कैजुअल लीव, कोई अर्न्ड लीव, कोई एनुअल लीव, कोई संडे ऑफ होता ही नहीं है। उनके लिए तो 365 दिन काम का होता है और बदले में सैलरी क्या मिलती है? अंडा, जीरो, कुछ नहीं मिलता औरतों को। तो उनको एक मंथली सैलरी मिलनी ही चाहिए। अब या तो वो पति की सैलरी में से मिले और या सरकार की तरफ से एक यूनिवर्सल बेसिक इनकम स्टार्ट की जाए। अल्टीमेटली महिलाओं की अपनी कैपिटल बनेगी तो इकोनॉमिक एम्पावरमेंट आएगा, इकोनॉमिक एम्पावरमेंट आएगा तो सोशल और अदरवाइज एम्पावरमेंट आएगा, क्योंकि सामाजिक और अधिकार आधारित सशक्तिकरण की बात आर्थिक सशक्तिकरण के बगैर करना केवल एक भद्दा मजाक है। तो इसके ऊपर पूरा ऐसे भी आ चुका है एक बार। To talk of women's empowerment without economically empowering them is just a crude joke. समझ गए? और भारत में वैसे भी महिलाओं का लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट पिछले 20 साल से लगातार नीचे आ रहा है और दुनिया में सिर्फ कुछ देश हैं जो हमसे नीचे हैं। बांग्लादेश का महिलाओं का श्रम बल भागीदारी दर हमसे बहुत आगे हो गया है। समझ में आया आपको? तो जब आप आंकड़े देखते हो तो आपको बहुत अलग तस्वीर दिखाई देती है। ऐसे बातें करने में तो हम बहुत सारी बातें करते हैं, उससे कुछ नहीं होता। लेकिन तो आपको प्रोडक्शन मेथड की सारी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन समझ में आ गई। चलो भैया समझदार हो, good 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 good. तो मुझे एक बार कमेंट सेट में जरा फटाफट बताओ कितने लोग इस विचार का समर्थन करते हैं कि होम मेकर्स को सैलरी मिलनी चाहिए। आप इसका विरोध भी कर सकते हैं, तार्किक विरोध होना चाहिए, लॉजिकल विरोध होना चाहिए, सिर्फ विरोध के लिए विरोध नहीं होना चाहिए। तो आपके पास क्या बढ़िया तर्क है शेयर कीजिए, हो सकता है कोई बहुत अच्छा सजेशन हो आपका। तो ये हो गया प्रोडक्शन मेथड, ठीक है भैया। अब इनकम मेथड पर आ जाएं तो ये जो आपने यहाँ इनकम मेथड देखा था ना, मनी इनकम यानी फैक्टर पेमेंट जो कि प्रोड्यूसर्स ने दिया है, इसमें जब आप एग्जाम में देखेंगे तो अलग-अलग तरीके से एग्जामिनर आपको चेक कर सकता है। तो इनकम मेथड जब आप लगाते हो GDP पे, you have to avoid adding transfer income. अब जैसे पेंशन्स दी जाती हैं, अनएम्प्लॉयमेंट सपोर्ट दिया जाता है, स्कॉलरशिप दी जाती है, बदले में कोई सर्विस तो नहीं मांगी जाती, ये तो सरकार बस दे देती है। Any service for which you do not, uh, any payment for which you do not expect a service is return is not creating a new value in the system. इसलिए इन ट्रांसफर पेमेंट्स पे, अंतरण भुगतानों को हम GDP के कैलकुलेशन में नहीं ले सकते, ये भी अपने आप में बड़े अमाउंट्स हो जाएँगे। Black money should not be added and can not be added. अब ब्लैक मनी को तो <laughs> ऐड कर ही नहीं सकते। सरकार अगर ब्लैक मनी ऐड करने लग गई तो जनता पूछेगी अरे भैया जब तेरे को पता है इतना ब्लैक मनी तो तू पकड़ क्यों नहीं रहा है। और ब्लैक मनी को लेके तो क्या क्या वादे, अगर ये आ गया तो हर गांव में सौ, अ, सौ, दो सौ, पाँच सौ करोड़ रुपए तो एक एक गांव को ऐसा मिल जाएगा, वो तो सरकारें लाना नहीं चाहती हैं। लेकिन अल्टीमेटली क्या हुआ, टाइम टाइम हिस्सी हो गया था सबका। तो ब्लैक मनी जो है दोस्तों, ये भारत की एक बहुत बड़ी समस्या तो है। टैक्स हेवंस में जो है पैसा शिफ्ट हो जाता है और ये तो दुनिया भर की प्रॉब्लम है। अमेरिका ने इसीलिए पूरा का पूरा नया स्कीम भी लाया, global corporate minimum income tax. Theft, dacoity, gambling cannot be added. <laughs> Definitely they cannot be. Commissions on sale purchase of second hand goods are added क्योंकि ये फैक्टर सर्विस है। Brokerage on sale purchase of share bond is added, इसको भी फैक्टर सर्विस। तो अगर आपका ज़ेरोधा पे अकाउंट है तो वो जो ब्रोकरेज आपसे कमा रहा है वो सब GDP में जा रहा है भैया। Income from lotteries and windfall gains are not added, क्योंकि बदले में वैल्यू एडिशन क्या हुआ, बदले में तो कोई वैल्यू एडिशन हुआ नहीं, आपका 10 करोड़ का जैकपॉट लग गया लॉटरी में, तो बदले में आपने वैल्यू क्या ऐड की समाज को? कुछ भी नहीं, इसलिए उसको नहीं लिया जाता है। Imputed rent of owner occupied houses is to be taken along with the rent. तो वो जो कमा रहे हैं कुछ हिस्से में किराएदार से, उसके अलावा जो वो खुद रह रहे हैं उसका imputed rent. Once the profit is added then separately, no need to add corporate tax, dividend and undistributed profit, क्योंकि वो उस प्रॉफिट में से ही कट कट के जाते हैं, कट कट के जाते हैं। तो अगर आपने ग्रॉस प्रॉफिट ऐड कर लिया है प्रोडक्शन में तो फिर ये सब लेने की जरूरत नहीं है। Compensation of employees includes income taxes, इसलिए उनको अलग से नहीं लिया जाता है क्योंकि उसी में से कट के टैक्स जाता है। Same logic for wages and salaries in cash and kind and P F E S I contribution by employer. तो ये कुछ बहुत बारीक चीजें हैं जो परीक्षा के लिए भैया आना जरूरी है, और हमारी ये सीरीज तो हमने आपको बता ही दिया एग्जाम ओरिएंटेड है, ध्यान रखिएगा। प्यारे दोस्तों, अब एक्सपेंडिचर मेथड पर आ जाओ। ओनली फाइनल एक्सपेंडिचर को काउंट करना है, इंटरमीडिएट गुड्स एंड सर्विसेज के खर्चे को काउंट मत करना है, नहीं तो डबल काउंटिंग हो जाएगी। Expenses on second hand goods not to be counted, क्योंकि जब वो पहली बार प्रोड्यूस हुआ था उस साल में उसकी ओरिजिनल प्राइस ले ली गई थी, अब इस साल में दूसरी बार वो बिका तो कैसे लेंगे? हाँ, उसको बेचने वाले ब्रोकर का हम ले सकते हैं, लेकिन उसका तो नहीं ले सकते। Expenditure on shares and bonds are not included. बहुत मजेदार कॉन्सेप्ट है। देखिए, what are shares and what are bonds, बताइए मुझे, ये भी सिलेबस का हिस्सा ही है भैया, कैपिटल मार्केट तो है ही ना। Shares are ownership securities, bonds are creditorship securities. Share basically स्वामित्व प्रतिभूतियां होते हैं और बॉन्ड यानी बंधक पत्र जो हैं वो लेनदारी प्रतिभूतियां होते हैं। हैं तो पेपर क्लेम्स ना, अल्टीमेटली तो कागज के ऊपर ही, और कागज मतलब अब तो सब डीमैट फॉर्म में है, वास्तविक प्रोडक्शन तो हो नहीं रहा है ना, इसलिए इसको कैसे जोड़ लेंगे। और अभी आप हमें बताएंगे कि भारत में जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है स्टॉक मार्केट का, वो हमारे GDP का कितना परसेंट हो गया जून 2021 में, परसेंटेज बताओ कमेंट थ्रेड में फटाफट। दोस्तों आते ही सेशन को लाइक और शेयर कर लिया करो और अपने दोस्तों तक इसको फैलाओ, और ये सब चीज़ों पे आपकी क्या राय है और मैं जो सवाल आपसे पूछ रहा हूँ इसके उत्तर भी देते चलिएगा। मजा आ रहा है ना सेशंस में? Transfer payments are not included, old age pension जैसे हमने पिछले इनकम मेथड में भी देखा था। Imputed value of expenditure on goods for self consumption is taken, जिस तरह imputed rent on self occupied houses है। Household work by women is not counted, only the paid work by servants is. तो ये विधि की विडंबना देखिए, घर में काम करने वाला कोई पुरुष या महिला अगर आती है तो उसका पैसा तो हम काउंट करेंगे GDP में, एक्सपेंडिचर में, लेकिन घर की महिलाएं जो काम कर रही हैं वो तो भैया फ्री है। तो एक्चुअली तो हमारा पूरा बोझ महिलाओं ने उठा रखा है, और अगर जिस दिन उन्होंने अपना हिस्सा मांग लिया तो एक सेकंड में समाज को हकीकत समझ में आएगी, जो कि एक्चुअली अपनी जगह सही होगा। तो ये हैं तीन पद्धतियां और ये हैं इनके क्वेश्चंस। आ गया समझ में? थोड़ा आपको अच्छा सा एक फील आ रहा है चीज़ों का, कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है।
दोस्तों, इकोनॉमी में बहुत सारे इंडिकेटर्स होते हैं, संकेतक होते हैं, सबका अपना अपना अर्थ होता है। जब हम बोलते हैं GDP का रेट ऑफ ग्रोथ, भारत में सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर, वो बेसिकली क्या बताती है? वो बताती है कि मोटे तौर पर इकोनॉमी कैसा कर रही है। समझ में आया ना? उससे ज्यादा वो कुछ भी नहीं बता सकती। प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद यानी आपके GDP को divide by population, level of economic development in comparison to other countries, क्योंकि जब सकल घरेलू उत्पाद प्रति व्यक्ति आता है तो वो आपकी पर कैपिटा इनकम होती है। भारत उसमें अभी बहुत नीचे है। चाइना हमारे बराबर था 91 में, हमसे बहुत आगे निकल गया 5 गुना। तो ये बताता है कि हमारा एक एवरेज भारतीय कहाँ खड़ा है दुनिया में। लेकिन दोस्तों, भारत के केस में GDP पर कैपिटा बहुत ज्यादा डिसेप्टिव फिगर है, क्योंकि जिनी कोएफिशिएंट बहुत हाई है हमारा। हमारा Gini coefficient, which is a measure of income inequality, वो इतना ज्यादा हाई हो चुका है। अब अलग-अलग संकेतक ऐसा बताते हैं कि ये जो पर कैपिटा है ये भी पूरी तरह से मिसलीडिंग है। ऑक्सफैम की एक रिपोर्ट ने हाल ही में बताया कि भारत के जो टॉप 10% इनकम अर्नर्स हैं वो GDP का 55 से 60% लेके जा रहे हैं। तो एक्चुअली भारत की बॉटम 90% की आबादी 40% GDP पर ही हक जमा पा रही है। ये जो इनइक्वालिटी है ये पर कैपिटा में कभी रिफ्लेक्ट हो ही नहीं सकती। इसलिए GDP और पर कैपिटा को दूसरे इंडिकेटर्स के साथ मिला के नहीं देखेंगे तब तक बात बनेगी नहीं। और उसी तरह आप देख रहे हैं नीचे और भी बहुत सारे इंडिकेटर्स हैं, तो बाकी के आप देखिए समझिए, जो दो सबसे इंपॉर्टेंट थे मैंने मोटे तौर पर उनकी बात आपसे की। अब हम बात करते हैं वर्ल्ड GDP, इंडियन GDP और पर कैपिटा कैलकुलेशंस की। तो दोस्तों ये जो है आपके सामने 2018 और 2019 का पेंडेमिक के आने के पहले का लेखा जोखा है। अब पेंडेमिक में सब कुछ श्रिंक हो गया दुनिया में, तो हम लौट के 2019 पे ही आ गए हैं प्रैक्टिकली। चाइना को छोड़ के बाकी सारे लोग 2019 पर आ गए। अच्छा, चाइना में डेल्टा वेरिएंट ने कहर मचा दिया है। जो डेल्टा वेरिएंट हमारे यहाँ से निकला B one six one seven two, वो चाइना के कुछ प्रोविंसेस में है जहां पूरा का पूरा लॉकडाउन लग गया है। तो एक बेसिक बात समझ लीजिएगा, चाइना ने इन्फेक्शंस के और डेथ्स के जितने भी फिगर दिए हैं वो सारे फिगर पूरे के पूरे झूठे हैं। मतलब अविश्वसनीय है ना कि नॉनसेंस बातें कर रहे हैं वो लोग, इतने कम फिगर हो ही नहीं सकते हैं। और ये मैं किस पे से कह रहा हूं? ये मैं इस पे से कह रहा हूं कि आज की खबर है कि चाइना में डेल्टा वेरिएंट की जगह कई जगह कॉम्प्रिहेंसिव लॉकडाउन लगा दिए गए हैं। तो ऐसे में इन्फेक्शन का कम होना और मौतों का कम होना ये अविश्वसनीय सी बात है। खैर, तो चाइना के अलावा बाकी की सारी दुनिया जो है श्रिंक होकर 2019 में पहुंच गई। तो यहाँ आपके सामने जो है नॉमिनल GDP है और ये, अ, परचेजिंग पावर पैरिटी GDP है। दो तरीके से GDP को मेजर कर सकते हैं। हमने नॉमिनल और रियल तो देखा, वो तो किसी एक देश के अंदर, लेकिन अक्रॉस कंट्रीज नॉमिनल और पीपीपी GDP जब करते हैं तो इंडिया एकदम से ऊपर आ जाता है, क्योंकि पीपीपी में आपकी लोकल परचेजिंग पावर आती है। खैर, नॉमिनल में आप देख रहे हैं 2019 में अमेरिका जो है साढ़े इक्कीस ट्रिलियन डॉलर पे था, चाइना लगभग सवा चौदह ट्रिलियन पे था, जापान पाँच पे था, जर्मनी, उसके बाद इंडिया का नंबर आ रहा था। फिर यहाँ से घट के हम 2.7 पर आ गए हैं। दुनिया में जो GDP का शेयर है 25% अमेरिका का, 16% चाइना का। तो ये मोटे मोटे तौर पर 42% दुनिया यूएस और चाइना के हाथ में है आज की तारीख में। भारत का GDP शेयर दुनिया में है तीन से सवा तीन परसेंट। तो जब हम सुपर पावर बनने की बात करते हैं तो हमारा पहला लक्ष्य एज अ पॉलिसी मेकर अगले 10, 15, 20 साल हमारे GDP को 10, 11, 12 ट्रिलियन पे ले जाना होना चाहिए। As a national policy there is no other worthy goal than to focus all energies on only growing the economy, क्योंकि अगर ये इकोनॉमी बढ़ के उस लेवल पे नहीं पहुंची 2035 तक तो आपका रेस में बने रहना कठिन होगा, क्योंकि आप एक छोटे GDP के साथ इतने बड़े दैत्यों के साथ उलझ नहीं सकते। अल्टीमेटली सारी ताकत फिस्कल ताकत ही होती है। आपको यहां तक का समझ में आया दोस्तों? फिर यह है पीपीपी GDP. पीपीपी GDP आपको एक रिलेटिवली अच्छा अंदाजा देता है कि परचेजिंग पावर में कौन कहां पे खड़ा है। ऑल्दो कंपैरिजन में ये फिर से जैसा मैंने कहा बहुत काम का होता नहीं है। इसमें भारत नंबर 3 पर आपको दिखाई दे रहा है और चाइना अमेरिका से आगे है। अब अमेरिका तो जहां खड़ा था वहीं है, क्योंकि डॉलर में ही सब कंपैरिजन है ना, तो डॉलर का परचेजिंग पावर पैरिटी तो डॉलर के सामने वन ही रहेगा, इसलिए वो फिगर वहीं का वहीं है। तो टॉप 5 यहाँ हो जाते हैं, China, US, India, Japan, Germany. Purchasing power parity exchange rate का कॉन्सेप्ट दोस्तों मैंने यहाँ नीचे समझाया है, ये नोट्स आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा। PPP exchange rate is the rate at which currency of one country would have to be converted into that of another country to buy the same amount of goods and services. तो एक हैमबर्गर अगर लंदन में 2 पाउंड में बिक रहा है, न्यूयॉर्क में 4 पाउंड में बिक रहा है, तो this would employ a PPP exchange rate of 1 pound to US, uh, to two US dollar. तो ये एक फॉर्मूला होता है, उसको आप देखिए और समझिए। अब हम पर कैपिटा की बात करते हैं। तो जब आप पर कैपिटा की बात करते हैं तो आपको बहुत स्पष्ट दिखाई दे जाता है कि भारत का रैंक जो है अभी थोड़ा नीचे है, हमें बहुत मेहनत करके आगे जाना है और फिलहाल तो ये और नीचे आ गया क्योंकि श्रिंक हुआ है तो पर कैपिटा गिर गई है। लेकिन दुनिया में जो नंबर 1 पर था 2019 में लग्जमबर्ग, एक सौ तेरह हजार, one lakh thirteen thousand dollar per person, Switzerland 83, Macau 81, S A R यानी special administrative region, Norway 77, America पर आएंगे 65,000 डॉलर पर पर्सन। तो इस प्रकार से आपको एक हिंट मिल रही है कि भारत के लिए चुनौतियां काफी हैं, हमें काफी लंबा रास्ता तय करना है और हम कर लेंगे समय के साथ। Only thing is the priority has to be economy and economic growth. Bharat सरकार ने, मोदी जी ने काफी एस्पिरेशनल गोल 5 ट्रिलियन का सेट किया था। ये गोल जब दिया गया 2019 में तो इसके पीछे का लक्ष्य ये था कि 2024-25 तक भारत की इकोनॉमी को डबल करना है। अब आप वो रूल ऑफ 72 याद कर लो। रूल ऑफ 72 कितने लोगों को याद है? कमेंट थ्रेड में बहत्तर का नियम एक बार सरल भाषा में समझा दो। अरे बड़ा काम का नियम है भैया। तो आपके पापा कभी आपसे बोले कि देखो बेटा पच्चीस हजार रुपये अपने पास हैं और अपने को ऐसा निवेश करना है कि ये डबल हो जाए, तो आप कैसे पता करेंगे कितने साल में डबल होगा? Rule of 72, 72 divided by the annual growth rate. तो अलग-अलग इन्वेस्टमेंट्स में जो ग्रोथ रेट है एनुअल, उससे डिवाइड कर दो। अगर 7.2% पर एनम है तो 10 साल में पैसा डबल हो जाएगा। अगर 15% है तो 5 साल में ही डबल हो जाएगा। अगर 72% है तो एक ही साल में डबल हो जाएगा। आपको फंडा समझ में आ रहा है कि नहीं? तो इस तरह से रूल ऑफ 72 लगाते हैं। तो उन्होंने सोचा 2024-25 तक अर्थव्यवस्था को हम 5 trillion dollar nominal GDP cross करवा देंगे। ये नॉमिनल GDP का फिगर था भैया, ठीक है, समझ में आ गया। लेकिन हुआ क्या, तो ये तो लेटेस्ट अभी जो इन्फोग्राफिक अखबार में आए हैं, हमने अपना कैलकुलेशन किया तो ये एक्चुअल फिगर दे रहा हूं मैं आपको, ये मैंने ईयर टू ईयर सारे कैलकुलेट करके निकाल लिए। तो 2019-20 में मॉस्पी ये फिगर दे चुका है 203 लाख करोड़, 2020 भारत सरकार ये फिगर दे चुकी है 194 टू 195। अब मैंने इसके ऊपर एक एवरेज ग्रोथ रेट हर साल का लगाया और ये मैं इसको लगाते जा रहा हूँ, लगाते जा रहा हूँ, लगाते जा रहा हूँ, करते जा रहा हूँ, तो मुझे मोटा-मोटा ये पता चला कि 2030 में मैं 5 ट्रिलियन डॉलर के आसपास पहुंचूंगा। हाँ, बीच में कोई क्रांति हो जाए, चमत्कार हो जाए और भारत का GDP सडनली 10, 11, 12, 13% से हर साल ग्रो होने लग जाए, वो बात अलग है। उस केस में तो फिर ये सब पीछे आ जाएगा और हम सब चाहते हैं वैसा हो। GDP में कभी जादू होता नहीं, क्योंकि GDP को अगर तेजी से आगे बढ़ाना है तो एक ही तरीका है, आपके इन्वेस्टमेंट बहुत जबरदस्त होने चाहिए। अब इन्वेस्टमेंट्स अगर आप देखेंगे तो नए प्रोजेक्ट्स पे आधारित होते हैं। तो जैसा आप यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, भारत का जो गोल्डन पीरियड था इन्वेस्टमेंट्स का, वो ये वाला पीरियड था, इसमें मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट हुए। अब आप यहाँ देखेंगे कि लगातार 2014-15 से इन्वेस्टमेंट्स के वॉल्यूम जनरली सबड्यूड रहे हैं और 2020-21 में इन्वेस्टमेंट वॉल्यूम जो है 5 लाख करोड़ पे आके थम गए। तो आने वाले समय में GDP एकदम से बढ़ेगा तो ऐसा सपने में ही होगा ना, ऐसा अपने आप कहाँ से होगा, जब इन्वेस्टमेंट वॉल्यूम ही नहीं होंगे तो कहाँ से होगा। तो इस तरह से आप एनालिसिस कर सकते हैं और ये बहुत अच्छा है कि हमारा ऐसा गोल है, लेकिन मैं तो ये बोल रहा हूं कि भारत का गोल 12-13 ट्रिलियन डॉलर का होना चाहिए 2035 से 2037 का, क्योंकि जिस दिन हम वो गोल बना लेंगे उसके बाद क्या होगा, देश के हमारे सिस्टम को ये समझ में आएगा, लोगों को समझ में आएगा कि यार अब सारी चीजें छोड़ो और ICONOMY पे ध्यान दो, क्योंकि अगर आपने ये कर लिया तो आप सुपर पावर बन गए, इसके बिना आप सुपर पावर नहीं बन सकते। I am sure आप सब एग्री करते हैं इन बातों से, ये बड़े सेल्फ एविडेंट ट्रूथ्स है, मैं कुछ नया नहीं बता रहा हूं इसमें। अब 2030 तक की परिस्थिति जो दिख रही है वो ये दिख रही है, चाइना 25 ट्रिलियन और अमेरिका 23 ट्रिलियन के आसपास रहेगा 2030 में। तो ये दोनों के बीच की जो लड़ाई है बड़ी तेज हो गई है और इसका सबसे बड़ा सबूत है जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने आती क्या बोला, हमारी दो ही प्रायोरिटीज है, पहला है क्लाइमेट चेंज, दूसरा है चाइना। सीधा जो बाइडेन का कहना बिल्कुल सरल है। और इसके अलावा जो बाइडेन अमेरिका में एक बहुत बड़ी क्रांति ले आए, अभी लोगों को पता ही नहीं है, और वो क्रांति है अमेरिका के गरीब वर्ग और मिडिल क्लासेस को जबरदस्त सपोर्ट देना, जो पिछले 30 साल की अमेरिका की अर्थव्यवस्था में सिर्फ अमीरों की अर्थव्यवस्था बन गई थी रेगन के बाद, रोनाल्ड रेगन के रेगनॉमिक्स के बाद।
ट्रिकल डाउन इफेक्ट के नाम पर जो भयानक पैसे का सक्शन नीचे से ऊपर हुआ, प्लूटोक्रेट बन गए, जो बाइडन ने रिवर्स गियर लगा दिया है। आप अगले एक साल में इस बारे में बहुत कुछ पढ़ने वाले हैं। बाइडेनॉमिक्स एग्जाम में सवाल आ सकता है, तो मुझे कमेंट हेड में बताइएगा व्हाट इज बाइडेनॉमिक्स। बेसिकली वो एक नई अप्रोच है कि जो अत्यधिक अमीर हैं वो पूरा पूरा टैक्स भरे, बच के ना भागे, और हम नीचे का पूरा मिडिल क्लासेस और बॉटम को अब वो सब देंगे हेल्थ केयर में, एजुकेशन में, बाकी की सभी सोशल इंडिकेटर्स में जो अभी तक मिसिंग थी अमेरिका में। और ये अमेरिका का बहुत बड़ा डायरेक्शनल चेंज जो बाइडन ने सेट कर दिया। आप देखिए वो कितने शांत टाइप के व्यक्ति हैं, लेकिन उनकी एक्शंस बड़ी डिसाइसिव है। अभी तक तो है, अब कल अगर बदल जाए तो मुझे नहीं पता, लेकिन अभी तक तो बाइडेनॉमिक्स जो है ऐसा लग रहा है कि दिशा और दशा बदलने के लिए आतुर है भैया। अभी तक का सब कुछ क्लियर? तो प्यारे दोस्तों क्या आप अग्री करते हैं तो बताइए। अब मैं आपको एक ऐसी चीज बताने जा रहा हूं जो आपके लिए फूड फॉर थॉट होने वाला है, कम से कम जो धीर गंभीर स्टूडेंट्स हैं हमारे उनके लिए। भारत में जॉब की स्थिति क्या है? Employment in India quick primer ये है भैया अप्रैल 2021 के आंकड़े, आपकी आंखें खोल देने के लिए काफी। अब जितने भी युवा हैं आप में से, आपके लिए तो ये डेटा है क्योंकि अगले 10 साल में आपको नौकरियां चाहिए। अब आप शांति से देखिए एग्जैक्टली भारत में क्या हो रहा है। भारत के 7 सेक्टर हैं जो 99% जॉब्स देते हैं। Agriculture, mines, manufacturing, real estate, financial services, non financial services, public administration. ये भारत के 99 जॉब 100 में से यहां मिलते हैं। 2016-17 से लेके 2020-21 तक किसमें क्या हुआ? सबसे ज्यादा नौकरियां हैं एग्रीकल्चर में, जो सबसे कम प्रोडक्टिव है, और इसमें एक थोड़ा सा डेंजरस ट्रेंड है। साढ़े चौदह करोड़ नौकरियां थी 2016-17 में, वो बढ़ के हो गई 15 करोड़ 10 लाख। अरे भाई ये तो कम होना चाहिए ना। एग्रीकल्चर से करोड़ों लोगों को निकाल के इंडस्ट्री और सर्विसेज में लाना है, तो उल्टे लोग और एग्रीकल्चर की तरफ जा रहे हैं क्योंकि सर्विसेज और इंडस्ट्री एब्जॉर्ब ही नहीं कर पा रही, नौकरियां ही नहीं बन रही हैं। इसके अलावा क्यों होगा बताओ ना, क्योंकि वहां तो वैसे भी प्रति व्यक्ति आय कम है। जब आप बात करते हैं दोस्तों मैन्युफैक्चरिंग की, जहां दुनिया में सबसे ज्यादा गरीबी से बाहर निकालने का काम हुआ, 2016-17 में भारत में 5 करोड़ 10 लाख नौकरियां थी, 51 मिलियन, आधी रह गई हैं, ओनली 2 करोड़ 70 लैक्स। भारत में पिछले 5 साल में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की नौकरियां आधी हो गई। ये कैसे हो रहा है? ये हो रहा है लेटेस्ट डेटा सीएमआई का। तो इसका मतलब मेक इन इंडिया के बावजूद हमारे कॉरपोरेट्स और हमारी फैक्ट्रियां अब लोगों को निकाल रहे हैं, नेट नेट रख नहीं रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? शायद मैन्युफैक्चरिंग में लोग ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि वो तो as a percentage of GDP 14-15% पे फिक्स है, 10 साल से आगे ही नहीं बढ़ा जरा भी।
और मशीनें और ऑटोमेशन। कॉम्प्लेक्स है, चार पांच कारण हैं, लेकिन फाइनल रिजल्ट ये है कि मैन्युफैक्चरिंग आधा रह गया नौकरियां। ये बिल्कुल भी ठीक बात नहीं है, ये आने वाले समय के लिए बहुत गंभीर संकेतक है। और रियल एस्टेट और कंस्ट्रक्शन, जो अनस्किल्ड लेबर जो गांवों से निकल के शहरों में आता है, उनका पहला एब्जॉर्बमेंट होता है। सात करोड़ नौकरियां थी, वो घट के पांच करोड़ चालीस लाख रह गई। तो इसका मतलब जो मैक्सिमम नौकरी बनाने वाले सेक्टर्स हैं वो सारे सिकुड़ते चले जा रहे हैं। ये सरकार के लिए एक संकेतक है कि सरकार को अपनी जॉब्स नीति पर विचार करना चाहिए and it should have a proper formal job plan, otherwise आने वाले समय में बहुत दिक्कत होगी। ये बहुत अच्छा डेटा है, बहुत फाइन रिफाइंड डेटा है, शांति से पढ़िएगा, मैं इस पर एक अलग से डेडिकेटेड सेशन भी लाऊंगा। दूसरी बहुत बड़ी चिंता की बात जो है, भारत में महिलाओं का लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन अब महज ट्वेंटी परसेंट पे आके रुक गया है। चाइना में ये आज की तारीख में अड़सठ परसेंट है और भारत में ये जस्ट ट्वेंटी परसेंट के आसपास है। और पैंडमिक में तो इसमें बहुत भयानक मारकाट मच गई है। जहां भी पॉसिबल हुआ लोगों ने आदमियों को नहीं महिलाओं को पहले नौकरी से निकाला है। तो आप अब देखिए, ये आज चुनौतियां हैं भारत की और हमें इनसे अगले दस से पंद्रह साल में एज अ कंट्री लड़ना है और हम अगर तय कर लें तो हम ये कर सकते हैं, लेकिन ये हमारा फोकस होना चाहिए। तो देखिए क्या होता है, जब भी सरकार कोई बहुत बड़ा कॉर्पोरेट सब्सिडी स्कीम लाती है, जैसे कि कॉर्पोरेट का इनकम टैक्स सरकार ने सितंबर दो हज़ार उन्नीस में अचानक से घटा दिया, जिसकी वजह से अब personal income tax collection corporate income tax से ज़्यादा हो गया। मेरा उस पर एक ही सवाल है कि जो कॉर्पोरेट्स को वहां डेढ़ लाख करोड़ की सब्सिडी मिली इनकम टैक्स की, कॉर्पोरेट इनकम टैक्स की, कितनी नई नौकरियां बनाई, कितने नए निवेश आया? उसका उत्तर है कुछ भी नहीं, प्रैक्टिकली कुछ भी नहीं। भाई नंबर्स प्रूव कर रहे हैं ना। दूसरी बात यह है कि आज की तारीख में प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम पांच साल की शानदार स्कीम सरकार लाई है, जिसमें ऑलमोस्ट दो ढाई तीन लाख करोड़ की सब्सिडी तेरह सेक्टर्स में दी जाएगी। उसमें कोई भी हार्ड कोडेड जॉब्स टारगेट नहीं दिए गए। अगर मेरे हाथ में पॉलिसी मेकिंग होती तो मैं कहता कि प्रति एक करोड़ की सब्सिडी जो मैं तुमको देने वाला हूं उसके साथ minimum X number of jobs मुझे चाहिए, उसके बिना मैं एक फूटी कौड़ी भी नहीं दूंगा। तो ये जॉब्स को हार्ड कोड करना पड़ेगा, क्योंकि अब आप एक बेसिक सत्य समझिए, कड़वा सच, प्राइवेट सेक्टर ऑफ इंडिया का काम नहीं है नौकरियां बनाना, ये उसका काम ही नहीं है, उसका काम है प्रॉफिट कमाना। और हम कोई दबाव डाल के थोड़ी नौकरियां बनवा सकते हैं, ये तो सरकार का काम है कि नौकरियां बनवाए या खुद नौकरियां दे, खुद फैक्ट्रियां खोले और नौकरियां दे। बहुत सारे मॉडल हो सकते हैं। तो मैंने आपको सिर्फ बताया कि as a policy making imperative the country needs to think carefully, नहीं तो हमारा डेमोग्राफिक डिविडेंड महज एक नाम मात्र की वस्तु बन के रह जाएगा। आज मैं कहीं भी जाता हूं दोस्तों, मैं चारों तरफ नजर घुमाता हूं तो मुझे सिर्फ और सिर्फ युवा दिखते हैं। मतलब you go anywhere and you just look around. अब पैंडेमिक में तो बहुत बाहर जाना होता नहीं है, but in general wherever you look तो सौ में से अस्सी लोग आपको बीस, पच्चीस, तीस साल के आसपास दिखते हैं। देश की मीडियन एज भी मुश्किल से ट्वेंटी एट ईयर्स ही है और दस साल के बाद ये बढ़ के थर्टी वन, थर्टी टू ही होने वाली है।
इनके लिए अगर हमने इन 10 सालों में कुछ नहीं किया नौकरी निर्माण के सेंस में, तो फिर ये बहुत हद तक जो हमारा डेमोग्राफिक डिविडेंड है कम हो जाएगा। And I think India deserves better, तो हमें कोशिश करनी चाहिए। ये आज के एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन हैं 1, 2 एंड 3, सॉल्व कीजिए, कमेंटेड में उत्तर दीजिए। जब तक आप इनमें पार्टिसिपेशन रखेंगे, उत्तर देंगे, मैं ये लाते रहूंगा। जिस दिन मुझे लगा आपका इंटरेस्ट नहीं है इन क्वेश्चंस में, मैं ये लाना बंद कर दूंगा। बहुत हाई क्वालिटी क्वेश्चंस हैं, अच्छे से सॉल्व करना फायदा होगा। और ये रहे 3 एग्जाम ओरिएंटेड सब्जेक्टिव क्वेश्चन। 100, 200, 300 शब्दों में उत्तर लिखो, जोश के साथ लिखो, हिंदी में लिखो, इंग्लिश में लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन लिखो। तो दोस्तों अगर आपको ये सारे एफर्ट्स अच्छे लग रहे हैं तो आप मिशन PT को कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, लिंक हमने दी है। Thank you so much. इसी के साथ Understanding GDP 3 समाप्त हुआ। तो अब ECONOMY में हम जो अगला टॉपिक उठाएंगे, अब GDP का कंप्लीट, अब हम कुछ और टॉपिक नेक्स्ट ECONOMY में उठाएंगे। कल हम मिलने वाले हैं Science and Technology के हमारे अगले लेक्चर के साथ। तो प्यारे दोस्तों, सीरीज के बारे में आपके क्या राय हैं हमें बताएं, और जैसा मैंने कहा, your support is everything, आपका साथ बना रहेगा, सीरीज इसी तरह बढ़िया चलती रहेगी। सारी सिविल सर्विसेज के लिए very very useful. PDF download कर लीजिएगा, नीचे लिंक में दिया हुआ है। और हमारे नए आने वाले courses 6 जुलाई से SNT CRACKER और 8 जुलाई से ECONOMY CRACKER, आपको अगर अच्छे लगते हैं तो ज़रूर उसमें एनरोल कीजिए। That's about it. तो अब आपसे विदा लिया जाए, कल हम आपसे फिर भेंट करेंगे। नमस्कार, जय हिंद।